नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। पूरा देश कोरोना की चपेट में है। आए दिन कोरोना लोगों को अपने आगोश में लेकर मौत के आगोश में ले जा रहा है। ऐसे में घर से निकलना खतरे से खाली नहीं है, इसलिए घर पर रहें और सुरक्षित रहें। इसलिए आज News World India भी आपको घर बैठे कोविड से बचने की जानकारी दे रहा है। हम आपको साथ में ये भी बताएंगे कि अगर आपको किडनी जैसी कोई परेशानी है या किडनी से जुड़ी कोई भी गंभीर परेशानी है, आप अपने घर पर बैठकर कैसे अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। और इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं dr anil prasad bhatt, जो वरिष्ठ nephrologist हैं और किडनी ट्रांसप्लांट फिजिशियन है। अनिल जी, बहुत स्वागत है आपका News World India में।
Thank you Kajol ji, thank you very much.
Anil ji, सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि किडनी से संबंधित जो बीमारियां हैं भारत में आए दिन बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, क्या इसे गंभीर बीमारी के रूप में हम देख सकते हैं भारत में?
आ, आपका कहना बिल्कुल सही है और पिछले कुछ दशकों में जो खान पान और रहन सहन से संबंधित बीमारियां हैं, जैसे कि डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, इनकी जो तादाद है बहुत ज़्यादा बढ़ी है और इन्हीं कारणों से जो है किडनी की बीमारियां भी बढ़ी हैं, क्योंकि आज की तारीख में किडनी की बीमारियों का जो मुख्य कारण है वो शुगर है और ब्लड प्रेशर है।
जी। जी।
और जैसे जैसे लोगों का अर्बनाइजेशन हुआ है, गाँवों से लोग शहरों की तरफ मूव किए हैं, सीडेंटरी लाइफस्टाइल हुआ है, एफ्लुएंसी आई है, खाना पीना थोड़ा बेहतर हुआ है, रिच खाना पीना हुआ है, तो शुगर की शुगर के पेशेंट्स बढ़े हैं, ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स बढ़े हैं और उस कारण से किडनी की बीमारियाँ बढ़ी हैं।
हम्म।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं।
देखिए डॉक्टर साहब, किडनी का जो मेन मतलब एक फंक्शन है किडनी, जो कि बॉडी को बहुत अच्छे से या ये हम कहें कि जो वेस्टेज होती है बॉडी की वो निकालता है, किडनी का मेन फंक्शन यही होता है।
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
लेकिन अमूमन हम देखते हैं कि पिछले कई सालों में जो किडनी से संबंधित बीमारियां हैं, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, सबसे छोटी अगर मैं जिक्र करूं तो जो किडनी स्टोन है, लगातार ये जो बीमारी है वो छोटे बच्चों से लेकर वयस्कों तक में है, ये बहुत ज़्यादा गंभीर होती हुई नजर आ रही है। अगर हमारी किडनी में कोई परेशानी है तो कौन से स्टेज में हमें पता चलेगा कि हमारी किडनी में तकलीफें आ रही हैं?
बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। आ, दिक्कत की बात यह है कि किडनी की जो समस्याएं होती हैं, एक स्टोन जैसा आपने जिक्र किया, स्टोन को छोड़ के बाकी सारी समस्याएं साइलेंट होती हैं।
जी। हम्म।
उनके पेशेंट को एडवांस स्टेज तक पता नहीं चलता, जब एडवांस स्टेज आती है तभी पेशेंट्स को उनके लक्षण आते हैं।
जी।
स्टोन का जो पता चल जाता है जल्दी, वो इसलिए क्योंकि स्टोन की बीमारी में दर्द होता है और काफ़ी तेज़ दर्द होता है, तो वो पेशेंट अपना अल्ट्रासाउंड कराते हैं, सीटी स्कैन कराते हैं, फिर उनके स्टोन की बीमारी पकड़ में आती है।
हम्म। जी।
इसके कारण क्या है और इसके कारण को कैसे रोका जा सकता है, वो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। जहाँ तक अपने बाकी की बीमारियों के लक्षण के बारे में आपको बताऊँ तो ये देखिए, मैंने आपको बताया कि किडनी की बीमारियों का आजकल मुख्य कारण शुगर और ब्लड प्रेशर है।
जी। हम्म।
तो ये बहुत ज़रूरी है, ये किडनी की बीमारियाँ साइलेंट भी होती हैं, जब तक स्टेज फाइव तक किडनी फेल नहीं हो जाती तब तक अमूमन पता नहीं चलता है पेशेंट को कि उसकी किडनी।
इन स्टेज का आपने जिक्र किया है कि स्टेज फाइव नहीं हो जाती तो हमें पता नहीं चलता कि बीमारी जो है किडनी को लेकर कितनी ज़्यादा गंभीर है।
हाँ जी जी जी, तो स्टेज किडनी की बीमारियों के फाइव स्टेज है, one two three four five.
इन स्टेज को हम कैसे समझ सकते हैं? जी।
Stage one में जब किडनी रिस्क पे है, रिस्क जैसे कि डायबिटीज़ है और ब्लड प्रेशर है, तो ये एक रिस्क फैक्टर है, या यूरिन में प्रोटीन आ रहा है, आपका जो है यूरिन में आरबीसीज आ रहे हैं, किडनी में स्टोन्स हैं, ये एक पेशेंट के लिए एक रिस्क फैक्टर है, तो ये स्टेज वन रिस्क है।
हम्म।
फिर जैसे जैसे किडनी की फंक्शनल कैपेसिटी कम होती जाती है, किडनी की फंक्शनल कैपेसिटी हम एम एल पर मिनट में, जी एफ आर जिसको बोलते हैं, एम एल पर मिनट में नापते हैं, उसके फॉर्मूला होते हैं कैलकुलेट करने के, वो हम ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो जैसे जैसे फंक्शनल कैपेसिटी कम होती जाती है, नब्बे एम एल से जैसे नीचे आता है सिक्सटी एम एल, तो वो स्टेज आपका टू हो जाता है, फिर सिक्सटी।
हम्म। डॉक्टर साहब, ये जो यूरिन का जो कलर है, क्योंकि हमने देखा है कि जब हमारी बॉडी अच्छी होती है, अंदर से फिल्टर हो रही होती है पूरी तरीके से, तब यूरिन का कलर कुछ और होता है। अगर यूरिन का कलर थोड़ा सा पीला आ रहा है तो इससे क्या हम समझ सकते हैं कि हमारी किडनी में कोई परेशानी हो सकती है?
हाँ, ये बहुत वेग है, क्योंकि अगर हमने पानी कम पिया तो भी यूरिन का कलर पीला हो जाएगा, और फिर और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, कुछ दवाइयाँ हो सकती हैं जो ऐसा कर सकती हैं।
हम्म। हम्म।
पर हाँ, अगर बराबर पीला आ रहा है तो इसका मतलब पेशेंट या जो पर्सन है वो पानी कम पीता है और वो डार्क इसलिए हो रहा है।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को एक ख़ास रिस्क ये हो सकता है कि उनको किडनी में बार बार स्टोन बन सकते हैं और उनको यूरिनरी इन्फेक्शन भी बार बार हो सकते हैं जो लोग कम पानी पीते हैं।
जी। जी, आप स्टेज के बारे में बता रहे थे।
तो स्टेज में जैसे मैं पाँच, मैंने आपको बताया था कि पांच स्टेज होती हैं, और जैसे जैसे फंक्शनल कैपेसिटी कम होती जाती है, स्टेज वन से लेके स्टेज पेशेंट फाइव तक आ जाते हैं।
जी। हम्म।
यूजुअली जो लक्षण होते हैं, सूजन आना, सांस फूलना, भूख न लगना, उल्टी होना और थकान होना, ये सब लक्षण जो हैं वो स्टेज फाइव के लक्षण हैं। और उसके पहले वाली बीमारियों में, पहले वाली स्टेज में अक्सर लक्षण नहीं होता है।
जी।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको रिस्क फैक्टर है, जैसे कि शुगर है, ब्लड प्रेशर है, यूरी आपको स्टोन की बीमारी है, तो आप अपना जो है नियमित अंतराल पे, जैसे कि साल भर में एक बार अपने किडनी फंक्शन टेस्ट कराएं, यूरिन की जांच कराएं।
हम्म।
यूरिन में एक माइक्रो एल्बुमिन टेस्ट होता है जो शुगर और ब्लड प्रेशर के पेशेंट जिसको अपना साल में एक बार करें तो वो आसानी से अपनी बीमारी को अर्ली स्टेज में पकड़ सकते हैं।
जी।
इसके पहले कि उनकी किडनी की फंक्शनल कैपेसिटी, मतलब उसका जी एफ आर कम होना स्टार्ट हो, उसके पहले ही माइक्रो एल्बुमिन लीक होने लग जाता है कई साल पहले।
हम्म।
तो अगर आप माइक्रो एल्बुमिन टेस्ट कराते हैं शुगर के पेशेंट, ब्लड प्रेशर के पेशेंट, तो उनको पता चल जाएगा कि उनकी किडनी अब रिस्क में आ रही है, और वो फिर उससे मैं अपने किडनी स्पेशलिस्ट से सलाह लेके उस बीमारी का एक अप्रोप्रिएट इलाज करके और फिर बीमारियों को रोका जा सकता है।
जी। हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि किडनी की बीमारी लाइलाज है, अगर आप सही समय पर सही इंटरवेंशन लें तो इन बीमारियों को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं।
चलिए ठीक है अनिल जी, बहुत अच्छा लगा कि आपने इतनी जानकारी हमें इतने कम समय में दी, आगे हम इस पर और चर्चा करेंगे। फिलहाल अभी जो हम देख रहे हैं कि देश में कोरोना जो महामारी एक बार फिर से अपने चरम पर है, तो ऐसे में इस बार ऑक्सीजन को लेकर बहुत महामारी हो रही है कि ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन की नीड जो है वो पेशेंट को बहुत ज़्यादा हो रही है। देखिए, अगर हम अपने लंग्स की बात करें, फेफड़ों की बात करें, तो ऑक्सीजन का सीधा कनेक्शन हमारे फेफड़ों से है। लेकिन अगर कोई कोरोना पीड़ित मरीज़ है, उसकी क्या किडनी पर भी असर हो सकता है? और अगर ऐसा होता है तो उसको लेकर उसे क्या उपाय अपनाने चाहिए, जो जो हल्के जिनमें लक्षण हैं, जो घर पे अपने आइसोलेट होकर इलाज करा रहे हैं?
देखिए, कोरोना की बीमारी में देखा गया है कि किडनी की प्रॉब्लम्स भी बढ़ी हैं, जिस एक्यूट किडनी इंजरी जिसको बोलते हैं, और किडनी के फंक्शन डिटरेट हो सकते हैं, खास तौर से उन लोगों में जिनको पहले से ऑलरेडी किडनी की प्रॉब्लम्स हैं।
जी। हम्म।
तो ऐसे लोगों को ध्यान ये रखना है कि अपना जो उनके रिस्क फैक्टर है, जैसे कि शुगर है, ब्लड प्रेशर है, या किडनी की जो दवाइयाँ हैं, वो अपने बराबर खाते रहे। एक बार अपने अगर जब भी उनको डिटेक्ट होता है, कोविड का इन्फेक्शन डिटेक्ट होता है, अपने किडनी स्पेशलिस्ट से बात करें कि वो कौन-कौन सी दवाइयाँ उनमें से खा सकते हैं, कौन-कौन से सेफ रहेंगी।
हम्म। जी।
खास तौर से जैसे भूख नहीं लगती है कोरोना की बीमारी में, तो हो सकता है कि शुगर का पेशेंट है तो उसको जो है फिर शुगर की दवाइयाँ हो सकता है कम करनी पड़े, लेकिन साथ साथ में अगर वो पेशेंट स्टेरॉइड पे है तो उसको शुगर की दवाइयाँ बढ़ानी भी पड़ सकती है।
हम्म।
इसी तरह से ब्लड प्रेशर की दवाइयों में भी परिवर्तन हो सकता है। और कुछ दर्द और बुखार की दवाइयाँ होती हैं जो किडनी के लिए सेफ़ नहीं है, फिर पेशेंट को वो भी नहीं लेनी है। जो सबसे सेफ़ जो दवाई है वो पैरासीटामोल है किडनी पेशेंट्स के लिए, वो पेशेंट अपने बुखार और बदन दर्द के लिए ले सकते हैं।
देखिए डॉक्टर साहब, अमूमन हमने देखा है कि लोगों के बदन में दर्द होता है, बॉडी पेन होता है, स्टमक में पेन होता है, लोग पेन किलर्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं। तो अगर आप पेन किलर का इस्तेमाल रेगुलर कर रहे हैं डेली बेसिस पर, तो उसका इफेक्ट किडनी पे कितना ज़्यादा पड़ता है?
ये एक बहुत मुख्य कारणों में से एक है जो जो लोग एनाल्जेसिक अब्यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा पेन किलर मेडिसिन खाते हैं, तो उन लोगों को एक तो अपना रिस्क फैक्टर्स ये असेस करा लेना चाहिए कि कहीं उनको किडनी की प्रॉब्लम डेवलप तो नहीं हो रही है।
जी।
और जो लोग ऑलरेडी किडनी की बीमारी से ग्रसित हैं उन लोगों को इस तरह की जो एनसेड्स ग्रुप की जो दवाइयाँ होती हैं, जिसमें कॉम्बिफ्लेम है, ब्रूफेन है, वोवरॉन है, निमोसलाइड है, इस तरह की दवाइयों का सेवन ना करें, डॉक्टर से सलाह लें।
हम्म।
पैरासीटामोल जैसे कि मैंने आपको बताया सेफ़ है, आजकल कुछ नई दवाइयाँ हैं जैसे ट्रामाडोल है, ये भी सेफ़ है, पर ये सब जो है डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर नहीं लेनी चाहिए।
जी। हम्म।
और जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पेन की शिकायत है, आजकल कुछ स्पेशलाइज्ड पेन क्लिनिक्स हैं, पेन मैनेजमेंट डॉक्टर्स हैं, तो उन लोगों से फिर हम सलाह कर सकते हैं कि कैसे उनके पेन को हम मिनिमम कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, हमने दस साल पहले या पंद्रह साल पहले अगर हम किडनी ट्रांसप्लांट जैसी चीज़ सुनते थे तो लोग शॉक्ड हो जाते थे, मतलब किडनी ट्रांसप्लांट जैसी भी कोई चीज़ होती है। अमूमन हम देखते थे जो बहुत ज़्यादा पैसे वाले होते थे वही ऐसी अगर गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं तो वही इलाज करा पाते थे। लेकिन आजकल ये जो किडनी ट्रांसप्लांट जैसी चीज़ है हम बहुत निम्न स्तर पर भी देख रहे हैं। किडनी ट्रांसप्लांट की नौबत कब आती है?
जैसे कि मैंने आपको बताया कि किडनी स्टेज की किडनी फेल किडनी की बीमारियों की पांच स्टेज हैं और स्टेज फाइव में पेशेंट को लक्षण आने लगते हैं जब उसको एक रिप्लेसमेंट थेरेपी या, या एक सपोर्ट थेरेपी की ज़रूरत होती है। वो सपोर्ट थेरेपी दो तरह से हो सकती है, डायलिसिस के फॉर्म में हो सकती है और किडनी ट्रांसप्लांट के फॉर्म में हो सकती है।
हम्म।
किडनी ट्रांसप्लांट एक तरह से ये समझिए कि आपने एक ऑर्गन नया लगा दिया है तो ऑलमोस्ट नियर नॉर्मल फंक्शन देता है और एक अच्छा, सबसे अच्छा विकल्प है वो किडनी फेलियर के पेशेंट्स के लिए।
जी।
तो आजकल किडनी ट्रांसप्लांट एक तो दवाइयाँ काफ़ी सस्ती हैं, काफ़ी सारे हॉस्पिटल सब कर रहे हैं, तो एक तरह से काफ़ी अफोर्डेबल भी हो गया है आज की तारीख में।
जी। हम्म।
ये समझिए आपकी चार से छः लाख और सात लाख के बीच में एक कंफर्टेबल ट्रांसप्लांट हो जाता है।
जी।
और इसके अलावा सरकार भी मदद करती है जो गरीब तबके के तबके के लोग हैं। हर राज्य में राज्य आरोग्य निधि हैं और प्रधानमंत्री सहायता कोष है, तो इन लोगों इन यहाँ से भी पेशेंट अपनी मदद के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ जहाँ पर सरकार उनको जो है एक से लेके और पाँच छः लाख रुपए तक की मदद करती है।
हम्म। एक्यूट किडनी इंजरी का आपने अभी जिक्र किया है और इसको लेकर ना हमारे पास तमाम सवाल आए हैं कि एक्यूट किडनी इंजरी क्या होता है। पहले तो इसे समझने की ज़रूरत है और ये कितनी ख़तरनाक हो सकती है एज वाइज, बच्चों की अगर मैं बात करूं या युवाओं की मैं बात करूं या बुजुर्गों की बात करूं।
जी देखिए, किडनी की बीमारियां दो तरह से होती हैं, एक होता है एक्यूट किडनी इंजरी, एक होता है chronic kidney disease. Chronic kidney disease जैसे मैंने आपको बताया जो रिस्क फैक्टर है, जो पुराने रिस्क फैक्टर है जैसे कि डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है या पेन किलर मेडिसिन है, स्टोन डिजीज़ है, तो ये जब डिजीज़ करती है तो उसको क्रॉनिक किडनी डिजीज़ बोलते हैं और ये रिवर्सिबल नहीं होता, ये वापस ठीक नहीं होगा या बहुत कम रिवर्स होगा।
hmm. जी। हम्म।
उसके अलग जो एक्यूट किडनी इंजरी है, एक्यूट किडनी इंजरी केवल कुछ ही दिनों में डेवलप होता है, कुछ घंटों कह लीजिए या दिनों में जो है डेवलप होता है और अचानक से किडनी के फंक्शन जो है कम होने लगते हैं।
जी।
तो इसके मुख्य कारणों में से जैसे कि इन्फेक्शंस हैं, कुछ मेडिसिन्स हैं, कुछ टॉक्सिन्स हैं, कुछ रैपिडली प्रोग्रेसिव बीमारियां हैं किडनी की।
हम्म।
तो जैसे इन्फेक्शन में मैंने आपको बताया है, तो इन्फेक्शन में जैसे कोविड है आजकल, तो कोविड जो है एक, एक इंपॉर्टेंट कॉज हो जाता है आजकल एक्यूट किडनी इंजरी का।
हाँ, कोविड भी हो सकता है। जी।
डेंगू है, मलेरिया है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, निमोनिया है, यूरिन इन्फेक्शन है। तो इसमें क्या होता है कि अगर हम सही समय पे अच्छे से उसको इलाज कराएं तो किडनी के फंक्शन को डिटरेट होने से, आगे होने से बचा जा सकता है।
हम्म।
पेशेंट को हो सकता है कि डायलिसिस पे जाने से भी आप बचा लें अगर सही सही समय पे हम उसका इलाज स्टार्ट करते हैं। और एक और अच्छी बात इसमें होती है कि एक्यूट किडनी इंजरी जो है अधिकतर केस में रिवर्सिबल भी होती है। अगर हम उसको अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट लेंगे तो एक्यूट किडनी इंजरी उसमें रिवर्सिबल भी होगी।
जी।
जो बच्चे होते हैं naturally they are more blessed by God, they are having, उनकी हीलिंग पावर अच्छी होती है।
जी।
तो बच्चों के केस में जब एक्यूट किडनी इंजरी होती है तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट वो रिवर्सिबल होती है। और जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है, हमारी हीलिंग कैपेसिटी कम होती जाती है, तो कुछ रिवर्सिबिलिटी कम हो सकती है।
तो इससे हमें अ, जी, तो इससे हमें क्या घबराने की ज़रूरत है, क्या पैनिक होने की ज़रूरत है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, किसी भी स्थिति में घबराने की ज़रूरत नहीं है। अधिकतर बीमारियों के लिए माकूल इलाज उपलब्ध है।
जी।
बशर्ते हम उसको सही तरीके से उसको अप्रोच करें और सही तरीके से उसको उसको कराएं।
जी।
जैसे अभी कोविड की सिचुएशन में ही अगर कोविड भी हो गया है तो घबराना नहीं है, आप अपना सेल्फ मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ऑक्सीजन मॉनिटरिंग कर सकते हैं।
हम्म।
हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत तो तभी पड़ेगी जब ऑक्सीजन सेचुरेशन में कुछ गड़बड़ी आएगी। और उसके अलावा आप अपने जो फिजिशियन हैं या अपने किडनी स्पेशलिस्ट हैं उनसे संपर्क करिए। सभी फिजिशियन ने आजकल अपने पेशेंट्स के लिए ऑनलाइन कंसल्टेशन, वीडियो कंसल्टेशन सुविधा उपलब्ध कराई है, तो आप उनसे सलाह ले सकते हैं कि उनको किस स्थिति में क्या इलाज उनको लेना चाहिए।
जी। हम्म। बिल्कुल डॉक्टर साहब, अभी आपने बहुत अच्छी बात कही कि सेल्फ मोटिवेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, हमने देखा है कि इस कोरोना महामारी में लोग बहुत ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में आ जाते हैं, कई बार वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, कई लोग तो ऐसे हैं जो सुसाइड भी अटेम्प्ट कर लेते हैं। तो ऐसे में अगर जो कोविड के पेशेंट हैं, जो ऐसे हैं जो घर पर आइसोलेट हैं, जिन्हें हल्के लक्षण हैं लेकिन वो तनाव में हैं, तो हमारी फैमिली जो है, मतलब जो उनके आसपास घर में जो लोग होते हैं, वो किस तरह से माहौल चेंज करना चाहिए, क्या वो ज़रूरी है? मतलब एक मुख्य कारण हो सकता है जो मरीज़ हैं उन्हें और ज़्यादा उभारने का, बीमारी से लड़ने की शक्ति देने का।
बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है कि हम हिम्मत रखें और अपने अपना ख्याल अच्छे से रखें और अपने हमारे घर के आसपास, हमारे घर में जो लोग हैं या बाकी हमारे अड़ोस पड़ोस में जो लोग हैं, अगर वो ग्रसित हैं इस इन्फेक्शन से तो उनका ख्याल रखें, उनको मॉरल सपोर्ट करें, ये बहुत ज़रूरी है।
जी।
क्योंकि ये समझिए कि 90% से ज़्यादा लोग तो घर में ही ठीक हो जाएंगे, 10% लोग होंगे जिनको हॉस्पिटलाइजेशन ज़रूरत पड़ेगा और उसमें से भी तीन या चार परसेंट लोग होंगे जो बहुत ज़्यादा सिक होंगे और जिनको इंटेंसिव केयर में जाना पड़ेगा।
हम्म।
तो घबराए नहीं, अगर हम हिम्मत रखेंगे तो हम घर पर ठीक हो सकते हैं। अपने फिजिशियन से कंसल्ट करिए, उनसे एक अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट लीजिए।
हम्म।
और ऑक्सीजन की बात जहाँ तक है, वो अगर ऑक्सीजन लेने की नौबत आती है, अगर हमारे सेचुरेशन 93% से नीचे जाता है तो फिर उस कंडीशन में हमको हॉस्पिटल में बात करना होगा, अपनी व्यवस्थाएं करनी होंगी उसके लिए।
हम्म। जी।
और उसके पहले की स्थिति में तो अगर हम जैसे अपना कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हैं, लेट लेट के अपना जो है ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हैं, जिसको प्रोन पोजीशन भी कहते हैं, जिसमें अपना पेट के बल आप लेटते हैं, हाँ, तो उससे मैं उससे आप अपना ऑक्सीजनेशन जो है थोड़ा सा पाँच से सात परसेंटेज का ऑक्सीजन सेचुरेशन आप इन एक्सरसाइज से बढ़ा सकते हैं, तो वो आपको हेल्प करेगा आपका जो है होम पे रिकवरी पे और अवॉइड हॉस्पिटलाइजेशन को भी अवॉइड करने में हेल्प कर सकता है।
हम्म। ज़रूरी भी है वो इस समय। जी। हम्म। बिल्कुल, और इससे जुड़े और भी तमाम सवाल हैं। देखिए, कई बार हम सर्जरी कराते हैं, बहुत बड़ी सर्जरी हो सकती है। अगर मैं हार्ट की बात करूं तो हार्ट की सर्जरी बहुत बड़ी सर्जरी में आती है, तो ऐसे लोग जो हैं क्या उन्हें भी एक्यूट किडनी इंजरी इफेक्ट कर सकती है?
हाँ बिल्कुल, देखिए दो ये डिपेंड करता है कि पेशेंट के एज क्या है, पेशेंट को पहले से क्या रिस्क फैक्टर्स हैं।
हम्म।
तो जिस जिस पेशेंट के एज ज़्यादा होगी, जिसको ज़्यादा रिस्क फैक्टर होंगे, उन लोगों के एक्यूट किडनी इंजरी होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं।
जी। हम्म।
और सर्जरी जितनी बड़ी होगी, जितनी कॉम्प्लिकेटेड होगी, वो भी किडनी को उतना ज़्यादा इफेक्ट कर सकती है। तो यूजली क्या होता है कि अगर इस तरह से जो भी सर्जन्स हैं, जो भी टीम इस तरह की सर्जरीज प्लान कर रही है, अगर उनको लगता है कि इस पेशेंट में ज़्यादा रिस्क फैक्टर्स है तो वो हमेशा nephrologist से एक ओपिनियन जरूर लेते हैं, और ताकि उस रिस्क को मिनिमाइज़ किया जा सके या उसके लिए अगर कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स अगर लेने हैं तो वो लेते हैं।
हम्म। जी।
तो ये आपने सही कहा है कि कार्डियक सर्जरीज में स्पेशली जो है एक्यूट इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, पर मोस्ट ऑफ द केसेस में आप काजोल जी मानिए कि ये रिवर्सिबल होता है अधिकतर केसेस में।
हम्म। जी, यानी मतलब इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप सेल्फ मोटिवेट रहेंगे और आराम से प्रिकॉशंस लेते रहेंगे तो आप इससे पार पा सकते हैं, मतलब लड़ सकते हैं आसानी से।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। जी।
इसके अलावा एक और बहुत बड़ा फैक्टर है, या मैं कहूँ कि लोगों के मन में असमंजस में रहते हैं लोग, कि वज़न बढ़ने से भी किडनी पे बहुत इफेक्ट पड़ता है, वज़न घटने से भी बहुत फ़र्क पड़ता है, मतलब क्या कनेक्शन है किडनी और वज़न का?
जी। हम्म, जी, ऐसा होता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि नंबर वन कारण डायबिटीज़ है और ब्लड प्रेशर है, तो वेट बढ़ने के साथ साथ जो है पैरेलली डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं, और इंडिपेंडेंटली वेट जो है किडनी को अफेक्ट कर सकता है, किडनी पे लोड बढ़ जाता है, तो जिसको एफ एस जी एस नाम की एक प्रॉब्लम उसमें हो सकती है जो लोग बहुत ज़्यादा ओबीज़ हैं।
जी। हम्म। जी।
तो एक तरह से वजन बढ़ना जो है किडनी के लिए एक रिस्क फैक्टर है, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी। और जहाँ तक आपने वज़न कम होने पे कहा है, तो वज़न कम होने पे अगर किसी बीमारी के कारण वज़न कम हो रहा है तो शायद हो सकता है वो बीमारी अफेक्ट करे, पर हाँ, जैसे कि आजकल कुछ लोग जो है वेट लॉस मेडिसिन, मैंने सुना है कि यह डाइट प्लान्स करते हैं या कुछ वेट लॉस मेडिसिन लेते हैं, तो कुछ रिपोर्ट्स आई हैं कि इन बीमा इन दवाइयों से आ, मैंने भी कुछ केसेस को देखा है कि जब किडनी अफेक्ट हुई है, तो मैं एडवाइस करूँगा कि एक क्वालिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट या वेट लॉस कंसल्टेंट से ही आप सलाह लें इन चीज़ों पे, और ओवर द काउंटर या बाज़ार में जो इंटरनेट पे जो दवाइयाँ अवेलेबल है उनका सेवन ना करें।
हम्म। डाइट प्लान करते हैं, बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी। उनको अवॉइड ही करें तो बेहतर होगा।
जी।
इसके अलावा देखिए, वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है पूरे देश में अभी चरम पर है और अब 1 मई से जो 18 साल से बड़े वयस्क हैं उनको भी लगेगी वैक्सीन। तो ऐसे में लोगों के मन में सवाल है कि जो किडनी की बीमारी से जूझ रहे हैं, चाहे वो गंभीर हो चाहे वो हल्की बीमारी हो, तो अगर वो वैक्सीन लगवाते हैं या जिन्होंने लगवाई है, क्या उससे किडनी पर असर पड़ सकता है?
आ, नहीं, जो वैक्सीन हमारे देश में अवेलेबल हैं उनसे किडनी की बीमारियां बढ़ने की कोई संभावना नहीं है, और इनफैक्ट किडनी के पेशेंट को तो ख़ास तौर से लगानी चाहिए, क्योंकि इस तरह के पेशेंट को थोड़ा ज़्यादा रिस्क हो सकता है।
हम्म। हम्म।
आ, अगर उनको कोविड हो जाता है तो उनकी किडनी को भी और उनकी लाइफ को भी ज़्यादा रिस्क हो सकता है।
इफेक्ट करेगा, बिल्कुल बिल्कुल।
तो बहुत ज़रूरी है कि जिन लोगों को भी ये किडनी की बीमारियां हैं, चाहे वो डायलिसिस पे हैं, ट्रांसप्लांट पे, अगर वो उनको अपने ट्रांसप्लांट फिजिशियन से पूछना है और डायलिसिस पे हैं या प्री डायलिसिस स्टेज में भी हैं, कोई भी अगर उनको किडनी डिजीज़ है तो उनको ज़रूर लगाना चाहिए।
हम्म। जी। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब, जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है इस एक साल में 2020 से 2021 से मैं बात करूं क्योंकि पूरा कोरोना काल रहा है, तो ऐसे में कोविड से बचने के लिए उन्हें किस तरह से अपना ध्यान रखना है और अगर उन्हें कोविड हो जाता है तो फिर उन्हें किस तरह की प्रिकॉशंस लेनी है?
जी।
देखिए, पिछले एक साल में ट्रांसप्लांट बहुत कम किए गए। बीच में जब थोड़ा सा कंट्रोल में आ गया था ये पैंडमिक, तब बीच में हम लोगों ने स्टार्ट किए थे और कुछ महीने तो शुरुआती दौर में, कुछ महीने तो ये प्रोग्राम बंद ही था एक तरीके से।
हम्म। हम्म।
अभी फिर से हमने लोगों ने स्टार्ट किया था, लेकिन अभी फिर से जिस तरह से पैंडमिक जितनी तेज़ी से फैला है तो अभी फिर से स्लो डाउन हो गया है। तो इंपॉर्टेंट यही है कि हमारा इंटरेक्शन कम से कम हो, हमें हॉस्पिटल कम से कम जाएँ।
हम्म।
और अगर ट्रांसप्लांट हो गया है पिछले एक साल में रिसेंटली, तो हमने कोशिश करना है कि हम अपना जो आउटडोर मूवमेंट है वो मिनिमम रखें इस समय, जिस समय पैंडेमिक अभी चरम पे है।
जी।
हॉस्पिटल विजिट्स भी अपनी कम से कम रखें, अपने डॉक्टर से ऑनलाइन कंसल्टेशन लें और मैक्सिमम टाइम पे अगर हो सकता है तो आप अपना जो ओपिनियंस हैं वो ऑनलाइन ही लें।
हम्म।
अपने दवाइयों का एडिक्वेट स्टॉक बना कर रखें ताकि जो लॉकडाउन की सिचुएशन में आपको दवाइयों को की शॉर्टेज ना हो, आपकी किडनी इससे अफेक्टेड ना हो, तो इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखें।
जी। हम्म। डॉक्टर साहब, आपने कई केस देखे होंगे कि छोटे-छोटे मासूम बच्चे जो कि 10 साल से कम हैं, उन्हें भी किडनी स्टोन की बहुत समस्या आ रही है आजकल, क्योंकि जब भी हम या तो अल्ट्रासाउंड कराने जाते हैं किसी भी लैब में तो लंबी-लंबी लाइनें लगी रहती हैं, उनमें छोटे-छोटे बच्चे भी नज़र आ सकते हैं। छोटे बच्चों में किडनी स्टोन की समस्या क्यों इतनी ज़्यादा बढ़ रही है?
देखिए, स्टोन की समस्या अब ज़्यादा डिटेक्ट हो रही है क्योंकि रूटीनली अल्ट्रासाउंड भी ज़्यादा होते हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ बढ़ गई हैं, एक्सेस बढ़ गई है इन्वेस्टिगेशन के लिए। एक तो कारण ये भी है कि हमें ज़्यादा लगता है कि ज़्यादा, पर हाँ कुछ खाने पीने के रीजंस हैं, पानी कम पीने की हैबिट हो सकती है और कुछ
मतलब ये वो खान पे पान जो है अभी हमारा जो आधुनिक खान पान है उसका सबसे ज़्यादा असर हमारी बॉडी पे पड़ता है।
बिल्कुल, या ख़ास तौर से जितना हम नमक जिस हिसाब से ज़्यादा खाते हैं वो भी एक रीज़न है।
हम्म।
और आ, कुछ जो प्रोसेस फूड हैं उनमें ऐसा हो सकता है खाने और पानी पीने का अगर हैबिट कम है, हम फ्रिक्वेंटली पानी नहीं पीते हैं तो वो भी एक रीज़न हो सकता है अगर उस अगर उस पेशेंट को ऑलरेडी रिस्क फैक्टर है किडनी स्टोन बनने के तो।
हम्म। हम्म। जी। देखिए, आपने पानी का जिक्र किया है, आजकल हम आरओ लगवा रहे हैं, एक्वागार्ड्स लगवाते हैं, फिल्टर पानी पी रहे हैं। तो कई बार लोग कहते हैं कि हम नहीं, जो नॉर्मल पानी है वो नहीं पी सकते क्योंकि वो उतना अच्छा नहीं होता, उसमें मिनरल्स वगैरह नहीं होते हैं। जो फिल्टर्ड पानी है वो पी रहे हैं तो भी इस तरह की समस्याएं आ रही हैं किडनी को लेकर।
नहीं, उसका पानी की उससे कोई संबंध नहीं है क्योंकि पानी तो फिर आप पिएंगे तो फिर वो गट में जाके अब्जॉर्ब होगा, पानी से उसका कोई संबंध नहीं है।
हम्म। हम्म।
हमारा जो किडनी स्टोन बनने का जो रीज़न होता है वो एक तरह से आप समझिए जेनेटिक समझ सकते हैं आपकी।
हम्म। हम्म।
कुछ लोगों में टेंडेंसी होती है स्टोन बनने की, तो जब अगर अगर आपको टेंडेंसी है तो फिर आपने ये देखना है कि आपको अपने खाने में क्या क्या चीज़ें अवॉइड करनी है।
जी। हम्म।
जैसे कि अगर किसी को यूरिक एसिड स्टोन बनने की समस्या है तो उसको ऐसे जैसे दालें होती है कुछ, जैसे कि राजमा है, चना है, या फिर जैसे हाई प्रोटीन डाइट है जैसे मटन है, चिकन है, तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करें जिससे यूरिक एसिड आपका ना बढ़े, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और इसके अलावा जैसे कुछ लोगों को कैल्शियम के स्टोन्स हो सकते हैं, ऑक्सलेट से संबंधित इश्यूज हो सकते हैं। तो वो स्पेसिफिक कारण का पता लगने पे फिर डॉक्टर एडवाइस करते हैं कि उनको क्या आ, किस तरह का खाना उनको अडॉप्ट करना चाहिए।
जी।
सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि वो पानी, अगर आपको किडनी डिजीज़, किडनी स्टोन की समस्या है तो पानी ज़रूर रेगुलर इंटरवल पे लेते रहें,
हम्म। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए ताकि आप, आपकी बॉर्डर, बॉडी जो है वो फिल्टी, फिल्टर होती रहे।
या जी जी जी।
जी, इसके अलावा सबसे पहले मैंने आपसे पूछा था और अब भी पूछ रही हूँ कि कई बार हमने देखा है कि हमें पता नहीं चलता, किडनी स्टोन एक अलग समस्या है, किडनी की जो दूसरी समस्या है हमें पता नहीं लग पाता कि हमारी किडनी जो है वो आ, मतलब अच्छे से वर्क नहीं कर पा रही है या फिर बॉडी को, बॉडी से जो टॉक्सिन्स है या फिर जो गंदगी है वो बाहर नहीं निकाल पा रही है। लेकिन तब जाकर जब हमें पता चलता है बहुत देर हो चुकी होती है, उस मोमेंट पे ऐसा लगता है कि हमें पहले नहीं पता चला, तो इसके लेकर हमें क्या करना चाहिए? कई बार हमें तकलीफ नहीं हो रही है तो हम ज़रूरी नहीं समझता डॉक्टर, डॉक्टर के पास जाना, फिर?
नहीं, आपको जिस स्थिति में भी पता लगता है, पहली बात तो इस पर घबराना नहीं है।
हम्म।
अब हमने ये देखना है कि जिस स्थिति में आज हम खड़े हैं वहाँ से हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है।
जी।
अगर रिवर्सिबल है तो आप अपने किडनी स्पेशलिस्ट से संपर्क करिए और देखिए कि उसमें रिवर्सिबिलिटी की क्या क्या संभावनाएं हैं।
हम्म।
और अगर एडवांस स्टेज में है तो फिर डायलिसिस है, ट्रांसप्लांट है, ये दो मॉडलिटीज़ आगे आती हैं। इनमें से क्या बेस्ट है, क्या फिर पेशेंट के पास ऑप्शंस हैं, क्या हम इस समय कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे अभी पेंडेमिक के केस में ट्रांसप्लांट बहुत स्लो हो गया, जैसे मैंने आपको बताया, तो शायद मेरी मेरी अपनी राय ये भी है कि फ़िलहाल हमें अभी दो तीन महीने के लिए ट्रांसप्लांट अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इस शुरुआती दौर में ट्रांसप्लांट पेशेंट में इम्यूनोसप्रेशन काफ़ी हाई ग्रेड कर दिया जाता है।
जी।
और फिर दूसरा ये भी हॉस्पिटल्स में वैसे भी बेड नहीं मिल रहे हैं, अधिकतर हॉस्पिटल के बेड कोविड पेशेंट के लिए ऑक्यूपाई हो गए हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब ये हमें देखना है कि हम किस स्थिति में हैं और जिस स्थिति में भी है अपने किडनी स्पेशलिस्ट साथ बैठ के इसको डिसाइड करें कि हम इसको कैसे आगे बेहतर कर सकते हैं और क्या हमारे पास बेस्ट ऑप्शन अभी अवेलेबल है।
जी। डॉक्टर साहब, ऐसे भी तमाम सवाल हैं लोगों के जहन में कि अगर किडनी से जुड़ी कोई बीमारी है, कोई मरीज़ घर पर है तो घर पर रहकर हम उसका कैसे इलाज कर सकते हैं अगर गंभीर नहीं है ज़्यादा तो?
देखिए, अगर आ, ये डिपेंड करेगा कि पेशेंट किस स्टेज पे है। मैंने जैसे पहले बताया था कि रेगुलरली अपनी दवाइयाँ लेते रहे।
जी।
घर पे अगर रह के वो अपने डॉक्टर से संपर्क में रह सकते हैं ऑनलाइन कंसल्टेशन से। अगर किसी पेशेंट को एडवांस किडनी डिजीज़ है, जैसे कि डायलिसिस पे भी है, तो हम लोग आजकल जो है घर पर भी जो है home Hemodialysis की सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं, क्योंकि सुविधाएं बढ़ गई हैं, घर पर Hemodialysis मशीन इंस्टॉल हो सकती है और फिर हम अपने टेक्निकल स्टाफ की मदद से उनको घर पर ही सुविधाएं देते हैं ताकि उनका एक्सपोजर हॉस्पिटल में कम से कम हो और उनका हफ्ते में दो या तीन बार जो है घर पर ही उनको डायलिसिस सुविधा दे सकते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। डॉक्टर साहब, एक और सवाल ये है कि अगर हमें हल्के लक्षण दिख रहे हैं तो क्या हमें रेगुलर डॉक्टर के पास जाना चाहिए या सीधे हमें नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए?
देखिए, अगर किडनी फंक्शन गड़बड़ा गए हैं, जैसे कि क्रिएटिनिन अगर बढ़ने लग गया है, यूरिन में प्रोटीन, जी ये ब्लड टेस्ट होता है जिसमें जो एक तरह से आपके किडनी की जो फिल्ट्रेशन कैपेसिटी होती है उसका ये ब्लड मेजरमेंट है कि किडनी की फिल्ट्रेशन कैपेसिटी कितनी है।
हम्म, क्रैक नींद से हम क्या समझते हैं? जी। हम्म।
अगर ये गड़बड़ा रही है और यूरिन में प्रोटीन का लीक होने लग गया है, यूरिन में आरबीसी का लीक होने लग गया है, तो एक बार किडनी स्पेशलिस्ट से ज़रूर मिलिए।
हम्म।
लेकिन हाँ, ये बहुत ज़रूरी है कि जो आपके रेगुलर, क्योंकि अल्टीमेटली आपकी जो रेगुलर केयर होती है वो आपके फिजिशियंस करेंगे, आपके शुगर की, आपके ब्लड प्रेशर की, तो अपने फिजिशियन से ज़रूर संपर्क बनाए रखें, क्योंकि आप हर बार हो सकता है कि आप किडनी स्पेशलिस्ट के बाद ना विजिट कर पाए, तो अपने फिजिशियन से संपर्क बनाइए।
जी। हम्म। हम्म।
और अगर जो माइल्ड लक्षण है उनमें आपके फिजिशियंस आपको गाइड कर सकते हैं, पर बेहतर ये होगा कि एक बार आप जो है जब भी बीमारी डिटेक्ट होती है तो एक बार किडनी स्पेशलिस्ट से जरूर विजिट करें।
ठीक है डॉक्टर साहब, आप nephrologist हैं और किडनी ट्रांसप्लांट सर्जन हैं, लेकिन इससे इतर अगर दूसरा सवाल एक लड़कियों के लिए मैं करूं या महिलाओं के लिए करूं तो बहुत सारी सोशल मीडिया पर अभी चीज़ें जो हैं वो फैल रही हैं कि अगर आप वैक्सीन लगवाने जा रहे हैं, क्योंकि 18 साल के जो बड़े लोग हैं, चाहे वो युवा युवती हों चाहे वो युवक हों, उनको वैक्सीन लगने जा रही है, तो उससे 4 दिन पहले आपकी पीरियड्स की अगर डेट है और 4 दिन बाद की, तो तब आप वैक्सीन ना लगवाइए।
जी।
क्या ये मिथ है, सिर्फ ये अफवाह है, या ऐसा कुछ इफेक्ट पड़ सकता है? मतलब क्योंकि बॉडी को स्ट्रांग होनी चाहिए बॉडी, और बॉडी को पूरी इम्यूनिटी जो है बॉडी की वो बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए।
आ, मुझे I am sorry, मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, मेरी जानकारी में कोई ऐसा तथ्य आया नहीं।
जी। क्योंकि एक तो पैनिक की स्थिति है और ऐसी इस तरह की इन्फॉर्मेशन स्प्रेड नहीं होनी चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा इससे घबराहट बढ़ जाती है लोगों की और लोग डर जाते हैं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक आखिरी सवाल है डॉक्टर साहब आपसे, क्योंकि वैक्सीनेशन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है, 18 साल से जो ऊपर लोग हैं, आखिरी सवाल मेरा इसी पर होगा, वैक्सीन लगवाने से पहले हमें अपनी इम्यूनिटी कितनी बेहतर करनी चाहिए, हमें अपने खान पान में किस तरह का बदलाव करना चाहिए, और वैक्सीन लगने के बाद क्योंकि साइड इफेक्ट आए हैं, कई लोगों को चक्कर आते हैं, कई लोगों को बॉडी पेन हो जाता है, क्योंकि अगर मैं अपने घर की बात करूं तो मेरी माता श्री ने अभी वैक्सीन लगवाई थी पहली डोज, तो उन्हें चक्कर आने शुरू हो गए थे और बॉडी में बहुत पेन रहने लगा था।
देखिए, ऐसा होता है जब हम वैक्सीन लगवाते हैं तो वी आर इनोकुलेटिंग, हम अपने बॉडी में एक इनएक्टिवेटेड टाइप का वायरस डाल रहे हैं और हमारी बॉडी उसको रिस्पॉन्ड करेगी, रिस्पॉन्ड कर रही है वो अच्छी बात है, चाहे हमें बुखार आ रहा है, चाहे बॉडी दर्द हो रहा है, इसका मतलब हमारे हमारे इम्यून सिस्टम ने उस वायरस को डिटेक्ट किया है और वो एंटीबॉडी बनाएगा अब आगे जाके, ठीक है।
हम्म।
तो पहली बात तो उससे घबराए नहीं, एक नॉर्मल वैक्सीनेशन प्रॉब्लम है जो होती है वैक्सीनेशन के बाद। बच्चों में भी आपने देखा होगा, बच्चों को जो वैक्सीन लगती है उनको एक दो दिन तक कई बार फीवर रहता है, तो उसमें घबराना नहीं है, पैरासीटामोल लीजिए, अगर बुखार आ जाता है, दर्द होता है, पैरासीटामोल लीजिए, सिक्स फिफ्टी एम जी का पैरासीटामोल ले सकते हैं पेन के लिए।
हम्म, हाँ।
और अगर कुछ एलर्जी टाइप की होती है तो आप एक एलेग्रा या एसिट्राजीन की गोली ले सकते हैं, पर इसमें घबराना नहीं है।
हम्म।
हाँ, कुछ लोगों का सीरियस साइड इफेक्ट होते हैं, तो ऑब्वियसली जिस सेंटर में आप गए हैं वैक्सीनेशन निकालने वहाँ पर हाफ एन आवर की मॉनिटरिंग होती है, अगर किसी को सीरियस साइड इफेक्ट होता है तो आपको वहीं पर अटेंड कर लिया जाएगा।
जी।
उसके बाद भी अगर आपको कोई इश्यू होता है तो आप अपने फिजिशियन से ज़रूर संपर्क करें और फिर आपको एक अप्रोप्रिएट इलाज दिया जाएगा।
हम्म।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब, इतनी इन्फॉर्मेशन और अच्छे तरीके से एलेबोरेट करके डॉक्टर साहब ने बताया। उम्मीद करती हूँ कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत सहायक रहेगी। और जिस तरह से अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि इम्यूनिटी अपना अच्छा रखिए और घबराने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, सावधानी से रहिए, सुरक्षित रहिए। लगातार News World India भी आपको ये बता रहा है कि आप हाथों को सैनिटाइज करें, बार बार धोएं, मुँह पर मास्क ज़रूर लगाएं, दो गज की दूरी को ज़रूर बनाए रखें। तो उम्मीद आखिरी बार ये भी मैं कर रही हूँ कि जो अभी डॉक्टर साहब ने सारी चीज़ें बताई हैं वो आपके लिए कारगर साबित होगी। फिलहाल के लिए इतना ही, अगली बार फिर लौटेंगे किसी खास एपिसोड के साथ। नमस्कार।
Thank you. नमस्कार।